हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sushil verma पर। प्लीज़ चैनल पर नए हो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को क्लिक कीजिए। आज हम बात करने वाले हैं टाइल को कैसे साफ़ करें। ये देखिए दोस्तों, बत्तीस इंटू बत्तीस की टाइल है, एकदम से कितना कचरा है इसके ऊपर, सीमेंट जमा हुआ है। आज हम बात करने वाले हैं कि टाइल को अच्छी तरह से कैसे साफ़ करें। आज हम ऐसी ट्रिक बताने वाले हैं आपको कि कितनी भी, चाहे कितनी भी पुरानी टाइल हो, कितना भी सीमेंट जमा हो, चाहे कुछ भी दाग धब्बे, टाइल को एक मिनट में साफ़ कर सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें ताकि आप स्किप मत करना, ताकि आपके समझ में आ सके कि टाइल को कैसे साफ़ करते हैं। सबसे पहले हम टाइल के ऊपर जो भी मोटा कचरा है उसे साफ़ करेंगे। झाड़ू निकाल कर झाड़ू निकाल कर कचरे को साफ़ करेंगे। जब ये देखो पीछे अभी तक यहाँ पे कचरा जमा हुआ है, ये सीमेंट के दाग हैं, ये सीमेंट के दाग हैं। इन सभी दागों को चुटकियों में साफ़ कर देंगे। बस वीडियो के अंत तक बने रहना, वीडियो को पूरा वॉच वीडियो को पूरा वॉच करो। साथ ही आज हम बताने वाले हैं आपको चाहे कितनी भी पुरानी टाइल हो कैसे साफ़ करें। ये देखो, पहले हम पत्ती की मदद से टाइल के ऊपर जो बड़ा बड़ा सीमेंट है उसे निकाल लेंगे और इसकी झीरियों के अंदर झीरियों के अंदर भी पत्ती को मारेंगे। टाइल के ऊपर, सभी टाइलों के ऊपर बराबर पत्ती मार दें। चार इंची या चार बाई छः की आती है, उस पत्ती को मार दें। पत्ती लगाने के बाद में ऐसे सभी टाइलों के ऊपर हमें पत्ती से रगड़ना है। टाइलों के बीच में जो भी जीरी रखी हुई है, तीन एम एम का ग्रुप दिया हुआ है, उस ग्रुप के अंदर भी दोस्तों क्या पत्ती को मार देना ताकि उसके अंदर की मिट्टी है जो वो निकल जाए। अब आपको ऐसा काम करना है कि टाइल क्लीनर या जो भी, कई लोग पता है क्या करते हैं, तेजाब से भी टाइल को साफ़ करते हैं। टाइल के ऊपर कभी तेजाब तेजाब का यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ टाइल ऐसी होती है जो तेजाब को पकड़ लेती है, ताकि फिर तेजाब के धब्बे रह जाते हैं। टाइल तो साफ़ हो जाती है पर वो तेजाब जम जाता है टाइल के ऊपर, वो नहीं निकल पाता। तब तक आप चैनल पर नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि मैं आपके लिए न्यू न्यू वीडियो लाता रहूँ, ऐसे ऐसी ऐसी वीडियो जिससे आपको घर बैठे टाइल साफ़ करने में मदद मिले। और कोई भी मिस्त्री भाई है, अगर टाइल साफ़ हो रही है या नहीं हो रही है तो प्लीज़ कमेंट लाइक करके बताएं आप। अब इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ कि टाइल को कैसे साफ़ करें एकदम से अच्छे से। पहले तो टाइल को एकदम से अच्छे से ऊपर से बड़ी बड़ी जो सीमेंट गिरी हुई है उसे रगड़ के बारीक कर लें, सभी पे पत्ती मार दें टाइल पर। और ये तीन एम एम का ग्रुप है, यहाँ पे अपने अफॉक्सी भरेंगे। नेक्स्ट वीडियो का पार्ट टू भी आएगा जिसके अंदर बताएंगे कि अफॉक्सी कैसे भरें।
जिस भी भाई को टाइल क्लीनर या के टू का आता है क्लीनर, वो यूज़ करें, सबसे बेस्ट है। तेजाब कभी कभी नहीं मारना चाहिए टाइल के। अब हमारी टाइल झाड़ू निकल कर तैयार हो चुकी है। अब हम बताने वाले हैं आपको, ये देखिए के टू का क्लीनर आता है, टाइल क्लीनर आता है। इसे टाइल के ऊपर थोड़ा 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 सभी जगह पे टाइल के ऊपर क्लीनर को घेरना गिराना है, थोड़ा थोड़ा सभी टाइल के ऊपर। ये टाइल क्लीनर है, स्पेस स्पेशलिस्ट है, के टू का आता है, सबसे बढ़िया के टू का रहता है। मेरी राय तो ये आप के टू का यूज़ करें। क्लीनर डालने के बाद में कपड़े से पूरी तरह से टाइल के ऊपर कपड़े से घिसना है, ताकि कपड़े से रगड़ने के बाद में टाइल के ऊपर जो गिरा है क्लीनर वो सभी सतह पर फैल जाएगा। और इस प्रकार ये इस क्लीनर के अंदर तेजाब की मात्रा होती है थोड़ी बहुत, जो टाइल को टाइल को शाइनिंग भी आती है। इससे कोई टाइल को नुकसान नहीं होने वाला है, तो ये यूज़ करना चाहिए। ये पूरी तरह से सभी जगह पर क्लीनर मारने के बाद में ये देखो वाइपर से कपड़ा पूरी तरह से टाइल पर मारना है अच्छी तरह से, ताकि हमारा जो भी क्लीनर टाइल के ऊपर है वो टाइल के अंदर चला जाए या टाइल के ऊपर सभी सतह पर क्लीनर लग जाए। ये देखिए अपने पूरे ग्राउंड एरिया के ऊपर क्लीनर को अच्छी तरह से वॉश करना होगा। अब ये देखो वॉश करने के बाद में कपड़े से भी टाइल को घिसना है। क्लीनर मारने के बाद में पाँच से दस मिनट बाद पानी की पाइप लेकर टाइल को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। जैसे ही पाइप का पानी टाइल के अंदर मारेंगे तो ये टाइल अपने आप साफ़ हो जाएगी, चाहे कितना भी पुराना कचरा सीमेंट जमा हो कुछ भी हो, के टू का क्लीनर है उससे सब कुछ साफ़ हो जाएगा। टाइल पर कभी भी नमक का तेजाब मत मारें, नमक के तेजाब मारने से टाइल के ऊपर तेजाब जम जाता है, ताकि इससे हमारी टाइलों को भी नुकसान होता है और देखने में भी गंदा लगता है। ये देखो पानी मारने के बाद में वाइपर को अच्छी तरह से मारना है। ये देखो क्लीनर के झाग बन चुके हैं, कहीं पर भी कोई भी सीमेंट का कोई दाग धब्बा नहीं रहने वाला है। अब हमारी टाइल ये देखो बत्तीस इंटू बत्तीस की टाइल एकदम से साफ़ हो चुकी है, कहीं पर भी आपको कोई सीमेंट को कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। टाइल साफ़ करने का बेस्ट तरीका है के टू का क्लीनर ही यूज़ करें। ये देखिए दोस्तों हमारी टाइलें भी साफ़ हो चुकी है। धन्यवाद वीडियो में बने रहने के लिए अंत तक धन्यवाद। इस प्रकार से आप अपने घर की कितनी भी पुरानी टाइल हो उसे साफ़ कर सकते हैं। अब आप चैनल को प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों मैं आपके लिए न्यू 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 वीडियो लाता हूँ। दोस्तों आपका भी हक बनता है सपोर्ट कर।